Hello friends, Shashimala kitchen and blog में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे kela ki sabji. बहुत ही अलग तरीके से बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनाएँगे। केले का छिलका उतार लेंगे हम। ऐसे ऊपर से आप लोग काट लीजिए, बीच में से ऐसे कट करके, और आप केले का छिलका उतार लीजिए। केले को हमें पहले से धो लिया है, ये ऐसे आसान तरीके से उतर जाता है। और जब ना केला आप छिलका उतार लें, उसके बाद एक बार धो लें, उसके बाद काटें। काट के हमें नहीं धोना है, ऐसे पतला पतला कट कर लेंगे हम। फुल वीडियो वॉच कीजिएगा। अब इसमें हल्दी डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, नमक डाल देंगे, हल्का सा नमक डालना है हमें। उसके बाद ये थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे। अब इसको मिला लेना है हमें। जो हम मसाला सब्जी में डालते हैं ना, वही सब इसमें डाल देंगे। कढ़ाई में तेल डालेंगे। अब इसको एक एक करके तल तल लेना है हमें। केले का सब्जी ये होता है ना कि अगर आप बनाओ तो। अब ये तल चुका है, अब इसको निकाल लेंगे हम। यहाँ पे मैंने जीरा डाल दिया है इसी तेल में, हल्का सा हींग डाला है। इसके बाद ये मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें डाल देंगे। आप खड़ा लहसुन अदरक भी काट के डाल सकते हो। बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। ये देखिए, ये भुन चुका है। अब इसमें हल्दी पाउडर डाल देना है हमें, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे, गरम मसाला डाल देंगे और हल्का सा पानी डाल के इसे हमें भुनना है, जिससे मसाले हमारे जले ना। उसके बाद टमाटर कटा हुआ डाल देंगे और हल्का सा नमक डाल देंगे, जिससे टमाटर भी अच्छे से गल जाते हैं हमारे। अब इसको हमें ढक ढक के धीमी आंच पे अच्छे से भून लेना है। ये अब हमारा मसाला भून चुका है। अब इसमें जो तला हुआ केला है ना, वो डाल देंगे। इसको भी एक दो मिनट के लिए ढक के हमें पकाना है।
अब इसमें हम लोग पानी डाल देंगे, जितना आप पानी रखना चाहते हो, वरना आप ऐसे सूखा भी खाना चाहते हो तो खा सकते हो। आपकी kela ki sabji बन के रेडी हो गई। उबाल आ जाने दीजिए, उसके बाद धनिया पत्ता डाल दीजिए। देखिए kela ki sabji बन के रेडी हो गई। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।